हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और अगर आप भी एक बजट कार खरीदना चाहते हैं जो कि ठीक ठाक पैसे में बढ़िया फीचर्स, बढ़िया माइलेज, बढ़िया पावर, पूरा स्पेस और मार्केट वैल्यू के हिसाब से दमदार गाड़ी अगर आप लेना चाहते हैं तो ये गाड़ी आप लोगों के लिए पूरी फिट और पैसा वसूल साबित हो सकती है, क्योंकि इस गाड़ी की जो मार्केट वैल्यू है वो भाई काफ़ी ज़बरदस्त है। पूरा स्पेस जिस आदमी को चाहिए, यानी कि पीछे सीट पे तीन लोग आराम से बैठ सकें, पूरा हेडरूम, पूरा knee room, leg room, thigh support सब अगर बढ़िया चाहिए तो आदमी इस गाड़ी की तरफ भाई खींचा चला जाता है। इस गाड़ी में आपको सब कुछ मिलता है, अगर नहीं मिलता है तो सिर्फ सेफ्टी, क्योंकि ये गाड़ी टू स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ में आती है। यानी कि मैं बात कर रहा हूं maruti wagon r की, और maruti wagon r भाई अपने आप में जबरदस्त गाड़ी है। और maruti wagon r का जो vxi variant है वो आज के video में आप लोगों के सामने है। व्हाइट कलर में भाई जबरदस्त लुक इस गाड़ी की आती है। अब लुक्स के मामले में सबकी पसंद अलग-अलग हो सकती है, हो सकता है किसी को ये गाड़ी पसंद हो ना हो, कोई इस गाड़ी को डब्बा कहता है, बॉक्सी कहता है, टीन का डब्बा कहता है, लेकिन फिर भी ये गाड़ी इंडियन मार्केट में इतना बिकती है। इसका मतलब है कि जब कस्टमर अपने लिए गाड़ी खरीदता है तो वो भाई सब कुछ सोच समझ के खरीदता है, क्या उसकी प्रायोरिटी है, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, उसके हिसाब से भाई कस्टमर गाड़ी खरीदता है। तो vxi variant में क्या कुछ फीचर्स आपको मिलते हैं, क्या प्राइस है, क्या माइलेज आपको मिलती है और क्यों आप ये गाड़ी ले सकते हैं, वो सारी बातें भाई आज के video में करने वाले हैं।
तो उससे पहले एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाहूंगा कि अगर आपके पास भी पुरानी गाड़ी और आप टेंशन में है कि उसके पार्ट आपको मिलेंगे नहीं मिलेंगे मार्केट में, तो उसकी जो टेंशन है वो भाई आप boodmo पे छोड़ दीजिए, क्योंकि boodmo पे हर गाड़ी के आपको पार्ट्स मिल जाते हैं, चाहे नई गाड़ी हो, पुरानी गाड़ी हो, छोटी गाड़ी हो, बड़ी गाड़ी हो, हर गाड़ी के पार्ट्स आपको boodmo पे अवेलेबल मिल जाते हैं। प्ले स्टोर से आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आपने पार्ट मंगा लिया और हो सकता है कि वो गाड़ी में फिट ना हो या कोई भी इश्यू हो तो आप उसको रिटर्न भी कर सकते हैं। टेन डेज की जो रिटर्न पॉलिसी है वो भी आपको boodmo पे मिलती है। तो भाई पार्ट्स की टेंशन छोड़ो और अपनी गाड़ी के साथ खुश रहो। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप वहां से भी उसको चेकआउट कर सकते हैं।
तो इस गाड़ी में भाई हेलोजन हेडलाइट आपको मिलती है, फोग लैंप्स नहीं मिलते हैं, क्रोम ग्रिल आपको फ्रंट में मिल जाती है। ओवरऑल जो लुक है वो यहाँ से आप फ्रंट की देख सकते हैं। फ्रंट और साइड का जो कंबाइंड लुक है वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपको इस गाड़ी की लुक्स पसंद आती हैं या नहीं आती हैं। साइड में अगर चलें तो चौदह इंच के स्टील रिम और व्हील कवर के साथ में इस गाड़ी में आपको टायर्स मिलते हैं। किसी भी तरह की जो बॉडी क्लैडिंग है वो गाड़ी में नहीं दी गई है। एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलती है। एबीएस और ईबीडी के साथ में रियर में ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स आपको गाड़ी में मिल जाते हैं। टर्न इंडिकेटर्स फेंडर पे ही दिए गए हैं। बॉडी कलर में जो ओ आर वी एम्स हैं वो आपको गाड़ी में मिलते हैं। ए और बी दोनों ही पिलर्स आपको बॉडी कलर में मिलते हैं, लेकिन सी पिलर भाई ब्लैकआउट किया हुआ आपको मिलता है। बॉडी कलर में ही डोर हैंडल्स आपको मिलते हैं। साइड और रियर का जो कंबाइन लुक है वो यहाँ से आप देख सकते हैं। और देखने में भाई मुझे तो गाड़ी काफी बढ़िया लगती है, बाकी पसंद अपनी अपनी है। बड़ी बड़ी टेल लैंप्स आपको मिलती हैं हेलोजन में, और कई भाई तो भाई इस गाड़ी के टेल लैंप की जो तुलना है वो स्कॉर्पियो तक से कर देते हैं। रिफ्लेक्टर्स और पार्किंग सेंसर्स नीचे बम्पर पे दिए गए हैं। पीछे आपको रियर स्किड प्लेट का जो डिजाइन है वो मिल जाता है, यानी कि लुक वाइज भाई बढ़िया गाड़ी आप wagon r को कह सकते हैं। क्रोम फिनिश के साथ में जो नंबर प्लेट एप्लिक है वो आपको मिल जाती है। हाई माउंट स्टॉप लैंप दिया गया है। जो रियर स्पॉइलर है वो गाड़ी में आपको नहीं मिलता है। चाबी की अगर बात करें तो रिमोट कंट्रोल चाबी मिलती है लॉक और अनलॉक बटन के साथ में। दोनों ही चाबियां इस गाड़ी में रिमोट कंट्रोल आपको मिलती है। कोई भी रिक्वेस्टिंग सेंसर दरवाजे पे नहीं दिया गया है। इंटीरियर की बात करें तो ब्लैक कलर के साथ में जो इंटीरियर दरवाजे का वो आपको मिलता है। सिल्वर फिनिश में door handles, smart lock system आपको मिल जाता है। चारों ही पावर विंडोज दी गई है और जो ड्राइवर विंडो है वो वन टच डाउन के साथ में आपको मिलती है। लॉक अनलॉक का जो बटन है वो मिल जाता है और पावर एडजस्टेबल ORVMs इस गाड़ी में आपको मिल जाते हैं। ORVMs को आप केवल बाहर से ही फोल्ड कर सकते हैं, अंदर से फोल्ड करने का कोई भी सिस्टम आपको गाड़ी में नहीं मिलता है। बोतल होल्डर और जो स्पीकर हैं वो भाई आगे दरवाजे पे आपको मिल जाते हैं। ड्राइवर सीट की बात करें तो हाइट एडजस्ट करने का जो ऑप्शन है वो आपको गाड़ी में नहीं मिलता है। बैकरेस्ट एडजस्ट कर सकते हैं, सीट आगे पीछे कर सकते हैं। फैब्रिक में ही जो सीट है वो गाड़ी में आपको मिलती है और सॉफ्ट सीट आपको मिलती है। बैक काफ़ी ऊंचा दिया गया जिसपे कि आराम से आप बैठ सकते हैं। फिक्स हेडरेस्ट के साथ में फ्रंट सीट आपको मिलती है। और भाई ये है गाड़ी के डैशबोर्ड की लुक। डुअल टोन के साथ में जो डैशबोर्ड की लुक है वो वाकई में काफ़ी बढ़िया wagon r में लगती है। ड्राइवर के राइट साइड में अगर आप देखें तो आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन और जो लाइट के कंट्रोल्स हैं वो भाई आपको मिल जाते हैं। और भाई ये है गाड़ी का MID meter. Simple look के साथ में जो MID meter है वो गाड़ी में आपको मिलता है। स्पीडोमीटर एनालॉग और जो बाकी की इंफॉर्मेशन हैं वो आप डिजिटली छोटी सी डिस्प्ले में भाई देख सकते हैं। इस गाड़ी में multi trip, distance to empty, instantaneous mileage, average fuel consumption, digital clock, door ajar warning और गियर शिफ्ट इंडिकेटर जैसे जो फीचर्स हैं वो भाई आपको मिल जाते हैं। स्टीयरिंग की बात करें तो साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स आपको स्टीयरिंग पे नहीं मिलते हैं। सिल्वर फिनिश के साथ में राउंड शेप का जो स्टीयरिंग है वो गाड़ी में आपको मिलता है। ड्यूअल एयरबैग्स आपको wagon r में मिल जाते हैं और स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं। सेंटर कंसोल पे आए तो टू डीन का स्मार्ट प्ले डॉक आपको मिल जाता है दो स्पीकर के साथ में। यूएसबी, ऑक्स और ब्लूटूथ से ये सिस्टम भाई कनेक्ट हो सकता है और जो लुक है वो आपकी आंखों के सामने है। सभी कंट्रोल्स आपको स्टीरियो के नीचे वाली साइड में भाई मिल जाते हैं। मैनुअल एसी और हीटर दोनों ही गाड़ी में आपको मिलते हैं। 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट दिया गया है, छोटा मोटा सामान रख सकते हैं। 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में गाड़ी आती है और जो गियर लीवर की लुक है वो भी भाई देखने में काफ़ी बढ़िया लगती है।
एक कप होल्डर आपको गियर नॉब के पीछे यहाँ पे मिल जाता है। नॉर्मल ग्लोबॉक्स आपको गाड़ी में मिलता है, जिसमें कि भाई अपने डॉक्यूमेंट वगैरह आप आसानी से रख सकते हैं। ऊपर चलें तो manually adjustable day night IRVM दिया गया है। कैबिन लाइट आपको फ्रंट में मिल जाती है और जो वैनिटी मिरर है वो केवल को ड्राइवर वाले सनवाइजर पे ही आपको मिलता है। फिक्स ग्रैब हैंडल्स गाड़ी में मिलते हैं और पीछे कैबिन में कोई भी दूसरी लाइट इस गाड़ी में आपको नहीं मिलती है। बूट की बात करें तो पावर बूट आपको गाड़ी में मिलता है। जो लीवर है वो नंबर प्लेट एप्लिक के नीचे आपको मिल जाता है। वैगनार का जो बूट स्पेस है वो काफ़ी बड़ा है, यानी कि 341 लीटर का जो बूट स्पेस है वो मारुति वैगनार में आपको मिलता है। और अगर सीएनजी वेरिएंट भी आप लेते हैं तो उसमें भी बाकी हैचबैक से ज़्यादा स्पेस आपको मिलता है। अगर सीएनजी के साथ में आप तुलना करेंगे तो बूट फ्लोर के नीचे आपको मिलता है 14 इंच का स्पेयर व्हील, जो कि ब्लैक कलर का स्टील रिम है और साइज में बाकी के टायर्स के जैसा ही आपको मिलता है। फ्रंट से लेकर रियर तक की जो इनसाइड लुक है मारुति वैगनार के वीएक्सआई वेरिएंट की, वो आप यहां से देख सकते हैं। अब सबकी पसंद अलग-अलग है, किस किस को ये गाड़ी पसंद आई वो भाई कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में। तो मारुति वैगनार के वीएक्सआई 1 लीटर वेरिएंट में नौ सौ अट्ठानवे सीसी, पैंसठ बीएचपी, नवासी एनएम टॉर्क और 24.35 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज के साथ में three cylinder one litre K ten C petrol engine दिया गया है, जो कि गाड़ी को बढ़िया पावर देता है। साथ ही साथ जो माइलेज है वो भी भाई ज़बरदस्त आपको मिलती है। यानी कि अगर आपको माइलेज चाहिए, परफॉर्मेंस चाहिए, रीसेल चाहिए, सर्विस चाहिए, पूरा स्पेस चाहिए और गाड़ी की मार्केट वैल्यू चाहिए तो आप मारुति वैगनार की तरफ जा सकते हैं। प्राइसिंग की अगर बात करें तो मारुति वैगनार का जो वीएक्सआई वेरिएंट है उसकी एक शोरूम कीमत है पाँच लाख इक्यानवे हज़ार और ये गाड़ी ऑन रोड आपको पड़ती है लगभग छः लाख साठ हज़ार की, लेकिन बीस हज़ार का जो कैश डिस्काउंट है वो फिलहाल में इस गाड़ी पे आपको मिल सकता है, यानी कि छः लाख चालीस हज़ार में ये गाड़ी भाई आप अपने लिए ले सकते हैं। तो भाई पूरा वीडियो आपने देख लिया है, feature wise, mileage wise, engine wise, service wise, resale wise और मार्केट में वैल्यू वाइज अगर हम देखें तो भाई इस गाड़ी में क्या नहीं मिलता आपको, सब कुछ इस गाड़ी में आपको मिल जाता है। सिर्फ जो सेफ्टी की बात मैंने कही है वो आप जरूर ध्यान रख लें। बाकी डिसीजन आपका है कि आपको अपनी रिक्वायरमेंट और ज़रूरत के हिसाब से कौन सी गाड़ी लेनी है। तो भाई यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।